Hello traders, welcome back to our channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सोहेल। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। दोस्तों tv18 broadcast पे हमारा फ्रेश बाइंग कब हुआ है? हमारा फ्रेश बाइंग हुआ है एट्थ जुलाई को हुआ है, थर्टीन्थ जून को भी हुआ है। उसके बाद ट्वेंटी नाइन्थ जुलाई रिसेंट वीडियो में भी मैंने अपडेट किया है कि स्टॉक के अंदर होल्ड करो, कुछ भी पैनिक वाली बात नहीं है। एंट्री फोर्टी टू टू फोर्टी के इन बिटवीन हुआ, स्टॉक का लो लगा थर्टी नाइन पॉइंट थ्री नाइन, यहाँ पे हमारा हो गया स्टॉक में एंट्री। अब स्टॉक के अंदर देखो हाई कहाँ तक लगा 48.72, हमारे टारगेट कहाँ थे स्टॉक में 45.10, 47.30। अब हो गया क्लियर प्रॉफिट बुकिंग। अभी स्टॉक 51.30 का प्रॉफिट बुकिंग नहीं दिए जैसा नीचे आ रहा है, जिधर हमारा 47.30 पैसे पे हो गया है ट्रेलिंग। अब हम लोगों को क्या करना चाहिए, कैसे, ऐसे भी थोड़े सब्सक्राइबर है जो प्रॉफिट बुकिंग नहीं किए हैं, स्टॉक को होल्ड कर रहे हैं। मैं सजेस्ट करूंगा दोस्तों, स्टॉक के अंदर प्रीवियस ब्रेकडाउन लेवल यहाँ पे है, रिसेंट प्रीवियस ब्रेकडाउन लेवल यहाँ पे है, दोनों का ट्रेडेड वैल्यू, ऐसा नहीं है कि दोनों का ट्रेडेड वैल्यू नहीं है, एक का ट्रेडेड वैल्यू यहाँ पे है और एक का ट्रेडेड वैल्यू यहाँ पे है। अभी स्टॉक अपना जो रिसेंट प्रीवियस ब्रेकडाउन है जिसका ट्रेडेड वैल्यू यहाँ पे है, स्टॉक यहाँ पे क्या कर रहा है पता है? स्टॉक यहाँ पे रिवर्स कैंडल का सेलिंग शो करते हुए 200 EMA पे रेड कैंडल क्लोज कर रहा है, ठीक है। अब ये क्या करेगा, या तो ये फिर से यहाँ आएगा 44.30, थर्टीन, थर्टी नहीं, थर्टीन से यहाँ से फिर सपोर्ट पकड़ के ऊपर जाएगा। मैं इसे क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि अभी जो मैं मैट्रिक्स सीरीज देख रहा हूँ यह ओनली प्लस नाइन्टी एट है, और मैट्रिक्स सीरीज कहाँ से ट्रेड कर रहा है, माइनस वन थर्टी फोर से लेके नाइन्टी एट के इन बिटवीन कर रहा है। या तो माइनस वन थर्टी फोर का लेवल ब्रेक करके माइनस टू हंड्रेड तो जाना चाहिए, वरना हम लोगों को 98 का लेवल ब्रेक करके प्लस वन थर्टी तो जाना चाहिए, जो यहाँ पे टोटली इम्प्रॉपर शो कर रहा है और आर एस आई फिफ्टी सिक्स पे क्लोज किया है। इसका मतलब सिंपल है, जो भी एग्जिट नहीं किया है दोस्तों, थोड़ा बहुत सेलिंग बनेगा फिर से बाइंग बनेगा, तो मैं सजेस्ट करता हूँ कि आप होल्ड करो। पर नहीं, हम लोग इसके अंदर एवरेज बनाना चाहते हैं, ऐसे भी सोच रहे हैं, तो दोस्तों आप 43.21 पे आप स्टॉक के अंदर एवरेज बना सकते हैं। दोस्तों यही था मेरा लेटेस्ट अपडेट tv18 broadcast पे। अगर आपको स्टॉक पे एनालिसिस समझ में आया, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching my video.